आप लोगों ने कभी करेली की सबसी खाई है गर में करेली की सबसी बनती होगी मम्मी जब जिस दिन करेली की सबसी बनाती होगी उस दिन घर में बच्चे क्या बोलता है अरे यार मम्मी क्या करेली की सबसी बना दे इतनी कड़ी लगती है मैं तो नहीं खा रहा कुछ और बना से आपको क्या-क्या benefits मिलते हैं अगर आपको नहीं पता तो चैनल को अभी करिए सब्सक्राइब और बैल आइकन को दबाना मत भूलेगा तब आपको मिलेगा मेरे हर वीडियो को नोटिफिकेशन टाइब लिए तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं नमस्कार दो चाटूपनव कपजित परम अब दोस्तों अश्ठान ग्रिद है चाप्टर नमबर सिक्स शलोग नमबर एटी अब दोस्तों यह जो मैंने बताया है शलो उसका मतलब क्या निकलता है करेला जो है उसका जो हरस रहता है, वह कटू रहता है कटू-रस के साथ-साथ में इसका जो यह होता है दि अम इना ने अन्य दिपनय को रहे हैं और प्रम इसका सबसे पहला जो पीम करता है फिश को ब्रॉबलेंस लेज करता है तो दोस्तों जिनको भी कफ दोस्ट रिलेटर प्रॉब्लम रहती है जैसे कि अस्तमा, कूल, कफ, टीवी इन सारे लोगों के लिए करेला इस दे बेस्ट मेडिसिन इससे बेस्ट कोई मेडिसिन हो भी नहीं सकती तो दोस्तों आज हम देखेंगे कि करेले की क्या-क्या बेनिफ है ग्पारे टाहिए और अधर अब को ब्लेट प्रेशन की शिकायत के शिकायत अगर आपको स्किन डिसौर्डर की शिकायत जिसकी शिकायत इसकी स्किन में बन जाते हैं इन सारी चीजों के लिए जो है वो करेले का जू जूस है दस से तीस हमल वो इलाज कर देता है आप महार जाते हैं बड़ी मैंगी मैंगी दवाईया लाते हैं करेला जाके लेकर आईए 30-40 उपर किलो बहुत ही सुस्ता करेला और बेस्ट मेडिसिन भी अब इसको बनाना कैसे है करेला बनाने का एक तरीका रहता है कि कर करेली की सबसी कैसे मना दी यह तो क्या है कि करेला कड़वा करेला कड़वा बोल बोल कि बच्चों को एक माइंसेट कर दिया गया है इसलिए वो नहीं खाते करेला करेली की सबसी तो दोस्तों इसी के अलावा करेली के पत्ते भी बहुत जादा लाब करी करेली के जो पत्ते है उसको पत्ते आहार बोला गया जिनको हम खा सकते हैं अब करेलिए के जो पते रहते हैं वह पिततोश बढ़ाता है और क्रिमेगल नहीं नहीं होता या फिर चोटोट चोटे बच्चे बच्चे नहीं हुए तो जो जिनका जो तीन-चार-पांट साल के होते हैं उनके पेट में एंजाइम स्पूरी तरीके से बड़े नहीं होते हैं तो डॉक्टर क्या करने की कुछ जरूत नहीं है या तो उनको करे लिक पत्ते का जो जूस है वह आदा चमत से भी कम थोड़ा सा उनको पिला दीजिए तो उनका डायरिया रुप जाएगा या फि उनको जो है तो भी रूख जाएगा तो दोस्तों ओवराल मैंने करेले के उपर जो भी चीज़ें हैं बेनेफिट्स हैं मोबिले आपको बता जी कि करेले के सबसी खाली चाहिए पीस बच्चों करेली की सबसी खाई यह बहुत ही जादा लाबकारी होता है माम्मी को मणा मत क करें बेलकुल कड़वानियों तो बहुत ही जादा टेस्टी रहता है करेली कि सबसी तो दोस्तों अभी अगर आपको कोई भी कोईरी कोई भी डाउट रहा तो मुझे लीचे कमें सेक्शन में पूछ सकते हैं मैं जल्द से जल्द आपको रिफ्लाइब करूंगा और अगर आपको यह वीडियो यह अच्छे लगे तो दूसरों के सब शेयर करें लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा तो दोस्ता आज के रहें तब तक के लिए स्टेफिट सेहल्दी स्टेटूब नवश्कारा